नमस्ते, आप सभी का स्वागत है suvita's foodrecipe पर। आज हम पनीर दो प्याज़ा की डिश लेकर आए हैं और इसको बनाने का जो समय लगा है वह 25 मिनट लगा है। चलिए हम इसके आगे के मसाले देख लेते हैं और उसको बनाने का तरीका जान लेते हैं। यहाँ पर मैं ये कुछ मसाले दिखा रही हूँ। 2 टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून सौंफ का पाउडर, 1 टीस्पून मैंने जीरा लिया है, 10 से 11 काली मिर्च, 3 हरी इलायची। यहाँ पर 1 टेबलस्पून मैंने अदरक ले ली है और 2 मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में 7 टेबलस्पून तेल डाला है। तेल को गर्म होने के बाद उसमें जीरा डाल दिया है। इसी के साथ काली मिर्च और सफ़ेद इलायची, इनको अच्छे से भूनना है। और उसी के साथ मैंने प्याज डाल दी है। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। यहाँ पर अदरक डाल रही हूँ। प्याज अच्छे से ब्राउन होने लगी है। इसी के साथ मैं बाकी के मसाले डाल रही हूँ। यहाँ पर नमक स्वाद अनुसार और 4 टमाटर हैं मीडियम साइज़ के। इनको भूनने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, जिससे कि टमाटर गल जाएं और मसाला अच्छे से भुन जाए। 5 मिनट के लिए ढक के रख दिया है मैंने। 5 मिनट हो चुके हैं, मसाला अच्छे से भुन चुका है, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं। इसको मैं अलग बर्तन में निकाल लूँगी जिससे कि ये ठंडा हो जाए, तब मैं मिक्सी से इसकी प्यूरी तैयार कर लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं तेल अच्छे से छूट चुका है मसाले में।
यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, एक बड़ी प्याज ली है, टमाटर मैं प्यूरी में डाल चुकी हूँ, 2 मीडियम साइज़ मैंने शिमला मिर्च ली है, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, 7 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर दूध की मलाई ली है। यहाँ पर मैंने 3 टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है क्योंकि मुझे पनीर को फ्राई करना है थोड़ा सा। अगर आपको फ्राई पनीर पसंद नहीं है तो आप इसको फ्राई ना करें, ऐसे ही इसको सब्जी में डाल सकते हैं। यहाँ पर पनीर हो चुका है, मैंने निकाल लिया है और उसी ऑयल में मैंने ये शिमला मिर्च डाल दी है। इसी के साथ अब मैं इसमें प्यूरी डालने जा रही हूँ जो कि मैंने उन मसालों से तैयार करी है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है जिससे कि शिमला मिर्च अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। डिश तैयार होने के बाद ये खड़ी खड़ी ना लगे। 5 से 6 मिनट मैंने ढककर रख दिया है। अब इसमें मैंने वह मलाई डाल दी है। यहाँ पर फ्लेम जो है वह मीडियम है। कस्तूरी मेथी डाल दी है। 2-3 मिनट अच्छे से और भुनने के बाद इसमें हम पनीर और प्याज डाल देंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है, ये रेसिपी पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैंने 1 कप पानी डाल दिया है ग्रेवी के लिए, क्योंकि मुझे इसमें ग्रेवी चाहिए थी। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप इसमें आधा कप पानी डालें। 5 या 10 मिनट के लिए आप इसको ढककर रख दें और वह डिश जो है तैयार हो जाएगी। इस डिश को आप अपने घर पे बनाएं और इसके स्वाद का मज़ा लें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये डिश कैसी लगी। देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से तैयार हो जाएगी। ये बिल्कुल तैयार है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये तैयार होने के बाद ऐसी लगेगी और इस पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। Thank you for watching this video.